हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको KP study point YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन के एग्जाम सेंटर के बारे में। आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट को नहीं पता है कि इसका एग्जाम सेंटर कहाँ पे पड़ेगा, यानी कि पीईटी पीएसटी जो आपका होने वाला है या इसके अलावा रिटेन एग्जाम या सिलेक्शन प्रोसेस की जितने भी प्रक्रिया है वे सभी जो है आपका कहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा, इसके बारे में आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। और आप सभी को बता दें, इसकी जानकारी BSF के तरफ से ऑफिशियली नोटिफिकेशन में दिया गया है। अलग अलग स्टेट का अलग अलग सेंटर बताया गया है, जो आज की इस वीडियो में आपको सभी स्टेट का बताएंगे कि आपका सेंटर कहाँ पे रहेगा। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, ये रहा BSF का ऑफिशियली नोटिफिकेशन और ये नोटिफिकेशन के अंतर्गत फोर नंबर जो पैराग्राफ है इसमें आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं रिक्रूटिंग एजेंसी और सेंटर फॉर एग्जामिनेशन, यानी कि कौन सा एजेंसी जो है आपका एग्जाम कंडक्ट कराएगा अलग अलग स्टेट का, उसका यहाँ पे देख सकते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है। और सेंटर विथ एड्रेस, यानी कि कौन से सेंटर पर आपका एग्जाम होगा उसका एड्रेस यहाँ पे दिया गया है। सभी स्टेट का आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, नीचे की तरफ आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि अगर आप सभी कश्मीर एंड लद्दाख रीजन के अगर आप स्टूडेंट है तो आपका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यानी कि जो सेंटर का रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपका एग्जाम कंडक्ट कराने का, वह है फ्रंटियर हेडक्वार्टर BSF श्रीनगर का, और इसका एड्रेस आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये एड्रेस श्रीनगर का ही है, आप सभी यहाँ पर चेक कर सकते हैं, श्रीनगर जम्मू कश्मीर यहाँ पे दिया गया है। तो इसी एड्रेस पर जो है आपका एग्जाम एग्जाम कंडक्ट कराने का मतलब ये है कि आपका जो फिजिकल टेस्ट है, यानी कि पीईटी पीएसटी हो गया या रिटेन एग्जाम जो आपका हो गया या मेडिकल हो गया या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया, जितने भी प्रक्रिया है वे सभी जो है इसी एड्रेस पर आपका कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद अगर आप जम्मू रीजन से अंतर्गत आते हैं तो आपका फ्रंटियर हेडक्वार्टर BSF जम्मू का जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी है एग्जाम कंडक्ट कराने का, और उसका एड्रेस यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। इसके अलावा आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी पंजाब, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़ से है तो आपका जो एग्जाम कंडक्ट होगा frontier headquarter BSF Punjab Jalandhar cantt, यानी कि इस एड्रेस पर जो है, यानी कि इस कैंप के अंतर्गत जो है आपका सभी जो है प्रोसेस कंडक्ट कराया जाएगा। और ये जो है पंजाब, हिमाचल प्रदेश एंड चंडीगढ़ तीन स्टेट के जो स्टूडेंट है उनको यहीं पर जो है बुलाया जाएगा रिटेन एग्जाम के लिए, फिजिकल टेस्ट के लिए, यानी कि सभी प्रक्रिया के लिए। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं कि गुजरात, महाराष्ट्र, दमन दीव, दादर एंड नागर हवेली एंड गोवा के जो स्टूडेंट है उनका आप सभी को बता दें कि फ्रंटियर हेडक्वार्टर BSF गुजरात, यानी कि ये जो एड्रेस आप सभी यहाँ पर देख रहे हैं जो कि गांधीनगर गुजरात का एड्रेस है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। इसी एड्रेस पर जो है अगर आप सभी गुजरात, महाराष्ट्र, दमन दीव, दादर एंड नागर हवेली या गोवा से बिलोंग करते हैं तो आपका यहीं पर जो है एग्जाम आपका कंडक्ट कराया जाएगा।
इसके बाद आप सभी यहाँ पे नीचे के तरफ देखेंगे राजस्थान या हरियाणा से आप सभी बिलोंग करते हैं तो आपका जो है राजस्थान में ही एग्जाम सेंटर होगा। अगर आप हरियाणा से भी है तो भी आपको राजस्थान में ही जाना होगा, क्योंकि ये जो है एग्जाम सेंटर यहाँ पे दिया गया है जो कि जोधपुर राजस्थान का है। इसके बाद आप सभी देखेंगे कि सिक्स नंबर के अंतर्गत अगर आप एक बिहार स्टूडेंट से हैं या सिक्किम से है तो आपका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है frontier headquarter BSF north Bengal का है और इसमें जो आपका एड्रेस है दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल का है सिलीगुड़ी। तो यहाँ पे एड्रेस आप सभी देख सकते हैं, यही आपका एड्रेस है जिसमें आपका पोस्ट ऑफिस भी बताया गया है, डिस्ट्रिक्ट भी बताया गया है और पिन कोड भी बताया गया है। तो सिंपली इस एड्रेस पर आपको जाना होगा जो कि सिलीगुड़ी दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल का एड्रेस है। इसके बाद आप सभी यहाँ पर देखेंगे वेस्ट बंगाल एंड अंडमान निकोबार आइसलैंड का जो है तो इनका भी यहाँ पे कोलकाता वेस्ट बंगाल में ही पड़ेगा, इस एड्रेस पर जो है आपको जाना है। इसके बाद मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड के अंतर्गत आठ नंबर में देखेंगे इनका जो है यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं असम के अंतर्गत ही एग्जाम सेंटर रहेगा, तो ये जो है एड्रेस पर आपको जाना होगा। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश एंड मेघालय की बात करें तो ये उनका एड्रेस है, मेघालय का ही एड्रेस है। आप सभी देखते जाइए क्योंकि अगर सभी का एड्रेस का नाम बताए तो वीडियो लंबा हो जाएगा। असम की बात करें तो असम का आप सभी देख सकते हैं गुवाहाटी असम में ही रहेगा, ये आपका एड्रेस है। इसके बाद त्रिपुरा का यहाँ पर देख सकते हैं, झारखंड की यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं हजारीबाग झारखंड दिया गया है। एमपी की बात करें तो एमपी का भी इंदौर में ही रहेगा। इसके बाद यूपी की बात करें क्योंकि यूपी एंड दिल्ली से भी काफ़ी सारे स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई किए हैं तो गुड़गांव हरियाणा में जो है आपका यहाँ पे सेंटर कंडक्ट कराया जाएगा। 95 बटालियन बीएसएफ जो है इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा, यानी कि इसी के अंतर्गत आपका एग्जाम कंडक्ट होगा। कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु और पुदुचेरी, लक्षद्वीप, ये सभी से स्टेट से अगर आप है तो आपका बंगलौर ये जो है एड्रेस रहने वाला है। इसके बाद छत्तीसगढ़ का यहाँ पे आप सभी देखेंगे, उत्तराखंड का आप सभी यहाँ पर चेक कर सकते हैं और उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना का आप सभी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों सभी का एड्रेस आप सभी अपने जिस भी स्टेट से हैं उस स्टेट का यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है सेंटर कहाँ पे रहेगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। ये जो है आपका एग्जाम सेंटर जो है, एग्जाम सेंटर का डिटेल्स दिया गया है, इसी एड्रेस पर जो है आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।